इकाई आठ, भरत मिलाप भाग तीन।
Hello friends, good morning, welcome back to Hindi class. दोस्तों, मैं अंकिता परमार आपके समक्ष फिर से एक बार उपस्थित हूँ। कैसे हैं दोस्तों? आप सभी मजे में होंगे ऐसी मैं आशा रखती हूँ। दोस्तों, आज हम नई इकाई सीखेंगे। इकाई नंबर आठ भाग तीन का अभ्यास करेंगे। हमने पिछले वीडियो में भाग दो का अभ्यास किया था, जिसमें हमने अभ्यास के प्रश्न की चर्चा की थी। याद है ना आप लोगों को? तो आज हम स्वाध्याय के प्रश्नों की चर्चा करेंगे। दोस्तों, स्वाध्याय के प्रश्न को सुलझाने के लिए आप लोग तैयार हैं ना? ओके फ्रेंड्स, तो चलिए हम स्वाध्याय के प्रश्न नंबर एक से प्रश्न नंबर तीन तक की चर्चा करेंगे। दोस्तों, आप लोग तैयार हैं? तो चलो स्वाध्याय के प्रश्न की हम चर्चा करते हैं।
विद्यार्थी मित्रों, अब हम स्वाध्याय के प्रश्नों की चर्चा करते हैं। प्रश्न नंबर एक, प्रश्नों के उत्तर दीजिए। नंबर एक, राम, सीता और लक्ष्मण कहाँ गए? फ्रेंड्स, कहाँ गए थे राम, सीता और लक्ष्मण? गुड, राम, सीता और लक्ष्मण वन में गए थे। नंबर दो, राम ने नगरजनों को क्या समझाया? क्या समझाया? राम ने नगरजनों को समझाया कि जब तक मैं वनवास पूरा करके न लौटूं तब तक आपके सुख और दुख का ध्यान कौन रखेगा? भरत रखेगा। और क्या कहा कि आप भरत को ही अपना राजा समझे। सवाल नंबर तीन, राम ने भरत को क्या दिया? मित्रों, क्या दिया राम ने भरत को? खड़ाव दी। खड़ाव यानी कि लकड़ी से बनी हुई पैरों की पादुका। नंबर चार,
भरत ने खड़ाऊ लेकर क्या करने का सोचा? राम जी के खड़ाऊ लेकर वो क्या करने का सोच रहा है? तो भरत ने सिंहासन पर खड़ाऊ रखकर कामकाज, राज का कामकाज करने का सोचा, यानी कि राजकाज का काम करने का सोचा। नंबर पाँच, आप अपने भाई के साथ कैसा बर्ताव करते हैं? फ्रेंड्स, आप लोगों के घर में अपने भाई बहन होंगे, है ना? तो आप लोग उनके साथ कैसे रहते हो, कैसे बातचीत करते हो, कैसा बर्ताव है आपका? तो दोस्तों, आपको अपने भाई बहन से प्यार भरा व्यवहार रखना चाहिए, उनकी हर तरह से मदद करना चाहिए। बीमारी के कारण वे अगर दुख में हैं, दर्द में हैं, तो हमें उनकी सेवा करनी चाहिए। दोस्तों, हमें अपने भाई बहन से प्रेम पूर्वक बर्ताव करना चाहिए और प्यार भरा व्यवहार करना चाहिए। जैसे श्री राम और उनके तीनों भाई जिस प्रकार भाईचारे से रहते हैं, उसी प्रकार हमें प्यार भरे व्यवहार से रहना चाहिए। दोस्तों, आपको प्रश्न एक में समझ आ गई होगी। यहाँ हमने प्रश्नों के उत्तर की चर्चा की और यही प्रश्न के उत्तर आपको अपनी नोटबुक में लिखने होंगे।
प्रश्न नंबर दो, नीचे दिए गए वाक्यों में मैं या मैं लगाकर वाक्य पूरा कीजिए। दोस्तों, सबसे पहले हम मैं यानी कि म के ऊपर एक मात्रा और मैं यानी कि म के ऊपर दो मात्रा मैं, तो मैं यानी कि म के ऊपर एक मात्रा मैं का अर्थ होता है माँ, और मैं म के ऊपर दो मात्रा मैं का मतलब होता है हूँ। तो यहाँ आपको वाक्य में माँ अथवा हूँ यानी कि मैं अथवा मैं शब्द को रख कर वाक्य को पूर्ण करना है। ओके दोस्तों, चलिए हम शुरुआत करते हैं। आप लोगों ने बिल्लियों की कहानी तो सुनी है, है ना? बिल्ली झगड़ा करती है किसके लिए? रोटी के लिए। तो यहाँ ऐसे ही वाक्य आपके समक्ष दिए गए हैं। नंबर एक, रोटी को देख बिल्ली के मुंह खाली जगह पानी आ गया। मुंह क्या आएगा? एक मात्रा वाला मैं आएगा कि दो मात्रा वाला मैं आएगा? वेरी गुड, एक मात्रा वाला यानी कि मैं आएगा। मुंह में यानी मो मा। नंबर दो, खाली जगह तुझे रोटी न ले जाने दूंगी। क्या आएगा? मैं, म के ऊपर दो मात्रा, मैं यानी कि हूँ, હું તને રોટી નહીં લઈ જવા દઈશ। नंबर तीन, खाली जगह कहती हूँ कि यह रोटी मेरी है। मैं कहती हूँ, म के ऊपर दो मात्रा। नंबर चार, दोनों बिल्लियों खाली जगह झगड़ा हो गया। दोस्तों, यहाँ आपको स्वयं लिखना है उत्तर कि उत्तर क्या आएगा, आप लोग सोच समझ कर लिखेंगे। नंबर पाँच, रोटी लेने पहले खाली जगह झपटी थी। मित्रों, यहाँ भी आपको स्वयं उत्तर लिखना है। तो आपको यहाँ मैं और मैं में समझ आ गई होगी।
इस प्रकार आप इस रिक्त स्थान में योग्य शब्द लिखेंगे। प्रश्न तीन, जल, थल और पेड़ों पर रहने वाले पशु पक्षियों के नाम अलग अलग लिखिए। जल यानी पानी, थल यानी जमीन और पेड़ों यानी कि झाड़। तो फ्रेंड्स, आप लोगों ने इकाई नंबर पाँच चिड़ियाघर की सैर सीखी। उसमें आप लोगों ने कई सारे पशु पक्षियों के नाम सीखे हैं। सीखे हैं ना दोस्तों? तो यहाँ आपको जल, थल और पेड़ों पर रहने वाले पशु और पक्षी के नाम लिखने हैं। सबसे पहले जल में रहने वाले पक्षी के नाम की चर्चा करेंगे। जल में रहने वाले जीवों के नाम। नंबर एक, बतख, मछली, मगर, कछुआ, ये सब पानी में रहने वाले जीव हैं।
थल यानी ज़मीन पर रहने वाले पशु के नाम। कुत्ता, गधा, शेर, भालू।
बाघ, खरगोश, ये सभी ज़मीन पर रहने वाले पशु हैं। पेड़ों पर रहने वाले पशु पक्षियों के नाम। बंदर, उल्लू, गिलहरी, गिद्ध और तोता, ये सभी पेड़ों पर रहते हैं। फ्रेंड्स, वैसे तो सभी पक्षी पेड़ों पर रहते हैं। तरह तरह के पक्षी हमने देखे हैं। कौवा, मैना, कोयल आदि सारे पक्षी हम सभी ने देखे हैं। वे सभी पेड़ों पर रहते हैं। दोस्तों, आप लोगों ने इस प्रश्न में जल में रहने वाले, थल यानी कि ज़मीन पर रहने वाले और पेड़ों पर रहने वाले पशु पक्षियों के बारे में माहिती प्राप्त की। दोस्तों, स्वाध्याय में आपको समझ आ गया होगा। हमने यहाँ तीन प्रश्नों की समझ प्राप्त की। दोस्तों, प्रश्न नंबर तीन में आप लोगों ने जल, थल और पेड़ों पर रहने वाले कई पक्षी देखे होंगे, कई जीव देखे होंगे। आप इसमें वो नाम भी लिख सकते हो।
विद्यार्थी मित्रों, आप लोगों को इस इकाई में समझ आ गई होगी। हमने इस इकाई को तीन भाग में समझा है। पहले भाग में हमने इकाई का अभ्यास किया, दूसरे भाग में हमने अभ्यास के प्रश्नों की चर्चा की और तीसरे भाग में हमने स्वाध्याय के प्रश्नों के उत्तर को सुलझाया है। मैं आशा करती हूँ कि आप लोगों को इस इकाई में संपूर्ण समझ आ गई होगी। दोस्तों, नई इकाई के साथ हम जल्दी ही मिलेंगे। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, खुश रहिए।